अस्सलाम अलेकुम, वेलकम टू जैनीस होम, उमीद है आप सब खेरियत से होंगे, आज की जो हमारी रेसेपी है, वो है समर स्पेशल सेलर्ड, यह एक बहुत असान चटपट और क्विक बनने वाली सेलर्ड है, जिसमें हम समर से रेलेटेड कुछ फूर्ट पे आड़ करेंग कुछ हम फूर्ट को आड़ करेंगे, जो के हमारे समर से रेलेटेड है, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे बन को भी, जिसको मैंने थोड़ी से बन को भी लिया और बारी काट लिया है, इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे एक अदर टमाटर, टमाटर के बहुत सारे इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे एक अदत खीरा, खीरे के भी बहुत सारे बेनेफिट्स हैं, जॉइंट पेन में रिलीव देते हैं, कॉलिस्ट्रोल को रिड्यूस करता है, वेट लॉस में बेनेफिशल है, डाजेशन को इंप्रूफ करता है, कैंसर से फाइट करता है, बॉड़ी और स्किन को डिहाइड्रेट होने से बचाता है, सिल्की हेर्स के लिए बहुत बेनेफिशन है, डाजेशन को क्योर करते हैं, इसके लासाज रहे वो, आपके ब्लॉड प्रेशर को कंट्रोल करते हैं, इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे एपल, मैंने दू आप मैंगो, मैंगो क्योंके सब्मर की स्पेशल एक फ्रूट आइटम है, और सबको बहुत पसंद होते हैं, मैंगो के भी बहुत सारे बैनेफिट्स हैं, कैंसर से प्रिवेंट करते हैं, स्किन क्लिंजर हैं, आई साइड इंप्रूफ करते हैं, आपकी इम्मुनिटी को इसके बाद मैं इसमें क्यूमिन सीड यानि के जीरा आइट करूँगी, जीरे के भी बहुत सारे बैनेफिट्स हैं, स्पेशली वेट्लोस में आपको हेल्फूल होते हैं, डिजेशन सिस्टम को इंप्रूफ करते हैं, कॉंस्टिपेशन से बचाते हैं, हार्ट और लीवल को प्रोटेक्ट करते हैं, और ब्रेन के लिए यह बहुत अच्छे हैं, इसके बाद मैं एक लेमन इसके अंदर स्क्वीज करूँगी, ताकि जितने भी इंगेशन से डाले हैं, फ्रूट्स और वेजेटेबल्स उनके फ्लेवर को इंहांस करने के लिए, एक लेमन ज्रह हो मैं इसके अंदर आड़ करूए, लेमन डालने के बाद हम इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप चाहें तो आप इसमे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग्ली स्पाइस आड़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें कोई भी स्पाइस आड़ नहीं करी हूँ, ताकि जो फ एक शेल में इसको mix-out कर कर के, इसको Đिश आउट करूँगी, कर करने के बाद हम iç के अंदर चिप्स करेंगे, आप अपने मर्जी का कोई भी फ्लेवर ले सकते हैं, जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो, चिप्स का खेंटकर को इस तरह से अलका साव एयक्सा प्रेक कर टेके प्रॉपर कम्प्लीट मील है जिसको आप इंज्वाई का सकते हैं वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजएगा और अपना फीड़बैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर देचेगा अलाहाफिस